बिहार की सड़कों पर आजकल अगर आप निकलेंगे तो आपको इस तरह एक युवा नेता के चेहरे के साथ आपको इस तरह के होर्डिंग्स मिलेंगे कि नई सोच, नया बिहार, युवा सरकार अब की बार। बिहार के एक और युवा नेता के ट्विटर हैंडल पर आपको देखने को मिलेगा युवा bihari. तो ये युवाओं की बात अचानक बिहार के नेता क्यों करने लगे हैं और बिहार में युवा चेहरों को इस बार हम चुनाव मैदान में देख भी रहे हैं। नमस्कार, मैं हूं नीरज गुप्ता, bihar tak पर आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं बिहार किसका, और आज बिहार विधानसभा चुनाव में युवा मतदाताओं की, Young Voters की क्या आ, क्या अहमियत है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ है सीएसडीएस के प्रोफेसर संजय कुमार, जिनसे हम लगातार बिहार विधानसभा चुनाव के अलग-अलग विषयों पर बात कर रहे हैं। आ, संजय कुमार, जैसा मैंने बताया कि सीएसडीएस के प्रोफेसर हैं, सेफोलॉजिस्ट हैं, चुनाव की राजनीति के विशेषज्ञ हैं और आ, अपने आंकड़ों के जरिए हमें नए-नए चेहरों से, चुनाव के नए-नए चेहरों और पर्दे के पीछे छुपी तस्वीरों से रूबरू करवाते हैं। तो जैसा मैंने कहा कि आज हम बात करेंगे बिहार के यंग वोटर पर, युवा मतदाता की क्या अहमियत है। तो बड़े ही बेसिक सवाल से मैं शुरुआत कर रहा हूं संजय जी कि कितने युवा मतदाता हैं और हम इस युवा की श्रेणी में, कैटेगरी में रखते किसको है?
नीरज, सबसे पहले तो दर्शकों को ये बताना चाहिए कि हमारे विचार से या हमारे परिभाषा में युवा हैं कौन।
जी।
आ, हम अब 18 साल से 25 साल के जितने मतदाता हैं बिहार में उनको युवा मानते हैं।
हम्म।
बिहार में ही क्यों, दूसरे राज्यों में भी युवाओं का अर्थ ही अगर चुनावी दृष्टिकोण से अगर हम देखते हैं तो जो 18 से 25 साल के लोग के मतदाता हैं उनको युवा मतदाता मानते हैं। बिहार में इनकी तादाद तकरीबन 25% है, मतलब कि 100 वोटरों में से 25 वोटर इस आयु वर्ग का है जिसे हम युवा मतदाता कह सकते हैं।
हम्म।
दूसरे राज्यों से अगर तुलना करें तो उत्तर भारत के राज्यों में तो इनकी तादाद, इनका प्रोपोर्शन अलग-अलग राज्यों में लगभग इसी तरह का है, लेकिन अगर दक्षिण के राज्यों से तुलना करेंगे तो बिहार में युवा मतदाताओं का प्रोपोर्शन ज्यादा है।
हम्म।
इसकी वजह बहुत साफ है, दक्षिण के राज्य चाहे वो केरल हो, तमिलनाडु हो, आंध्रा हो, कर्नाटका हो, इस तरह के राज्यों में पॉपुलेशन ग्रोथ रेट पिछले 10-15 सालों में कम हुआ है, तो वहां बच्चों की तादाद कम है, युवा वर्ग के मतदाताओं की तादाद उत्तर भारत के राज्यों के तादाद से कम है। अगर देश के हिसाब से भी देखें तो देश में तकरीबन औसतन 23 से 24% युवा मतदाता हैं, और मैं बार-बार कह रहा हूं ये युवा मतदाता वो हैं जो 18 से 25 साल की उम्र में के हैं। बिहार में इनकी तादाद 25% है, तो दूसरे राज्यों से, कई दूसरे राज्यों से या देश के औसतन अनुमान से बिहार में युवा मतदाताओं की संख्या थोड़ी ज्यादा दिखाई पड़ती है।
तो अगर हम जब वोटर के तौर पर इनका एनालिसिस करते हैं तो क्या हम ये कह सकते हैं कि ये दूसरे आयु वर्ग के वोटरों से अलग है? क्या, क्या ऐसा है? क्या वो खासियतें हैं या वो क्या वो चीजें हैं जो इस युवा वोटर को अहम बनाती हैं, उसे दूसरों से अलग बनाती हैं?
देखिए, अगर जाति धर्म के आधार पर देखें तब तो वो अलग दिखते नहीं है, क्योंकि ये युवा हो या किसी भी उम्र के हों, वो तो किसी एक परिवार से हैं। तो अगर जाति के आधार पर देखें तो युवा मतदाता दूसरे आय के मत, दूसरे एज ग्रुप के मतदाता से कोई अंतर दिखाई नहीं पड़ता।
हम्म। हम्म।
लेकिन कुछ दृष्टिकोण से बिल्कुल युवा मतदाता, बिहार का युवा मतदाता दूसरे उम्र के मतदाताओं से अलग है। और किस किस बारे में अलग है? एक सबसे पहली चीज है, अगर आप शिक्षा के मामलों में देखें तो युवा मतदाता दूसरे एज ग्रुप के मतदाताओं से कहीं ज्यादा शिक्षित है।
हम्म।
और अगर हम बिहार के युवाओं की बात तुलना अगर देश के युवाओं से करें, युवा मतदाताओं से करें, उनमें भी भारी अंतर दिखाई पड़ता है। देश में ये जो युवा मतदाता हैं 18 से 25 साल वाले, उनमें तकरीबन समझिए 22-23% ग्रेजुएट या उससे ऊपर की शिक्षा हासिल किए हुए हैं। लेकिन अगर बिहार के युवा मतदाताओं को देखेंगे उसी एज ग्रुप में 18 से 25, इनमें इनकी तादाद कहीं ज्यादा है, 10% ज्यादा है।
हम्म।
तकरीबन चौबीस, चौंतीस, पैंतीस परसेंट युवा मतदाता शिक्षित हैं, उन्होंने कॉलेज की शिक्षा पास की है या उससे भी ज्यादा उन्होंने शिक्षा हासिल की है।
ओ।
इस आधार पर अगर देखें तो बिहार का युवा मतदाता बिहार के दूसरे एज ग्रुप के मतदाताओं से अलग दिखता है। दूसरी बात रही मुद्दों की बात अगर हम करें, और 2019 का चुनाव जो डेढ़ साल पहले लोकसभा का चुनाव हुआ, उस चुनाव के आधार पर अगर हम देखें तो युवा मतदाताओं के बीच अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी एक बड़ी, बड़ा मुद्दा रहा था। देश के युवा मतदाताओं में से बड़ी संख्या में युवा मतदाताओं ने इसी मुद्दे पर वोट किया। लेकिन अगर बिहार की युवा बिहार के युवा मतदाताओं को देखें तो बिहार के युवा मतदाता भी इस दृष्टिकोण से कुछ अलग दिखाई पड़ते हैं।
हम्म।
और वो अलग कैसे हैं? बिहार में तकरीबन 18 से 19% युवा मतदाताओं ने इस बात को ध्यान में रखकर वोट दिया कि देश में बेरोजगारी है और बेरोजगारी की समस्या बहुत बड़ी है। उस बात को ध्यान में रखते हुए उन्होंने अपने वोट देने का निर्णय बनाया था।
हम्म।
लेकिन बिहार में ऐसे युवाओं की तादाद देश के युवाओं की तादाद से लगभग दुगनी है। और जब मैं तादाद कह रहा हूं, ये प्रोपोर्शन है, पॉपुलेशन का प्रोपोर्शन। तो देश में तक, देश में तकरीबन 18 से 19% युवाओं ने बेरोजगारी के मद्देनजर अपना वोट देने का मन बनाया। बिहार के युवाओं में उनतीस, 29% युवाओं ने बेरोजगारी के मुद्दे को ध्यान में रखकर अपना मन बनाया। तो कुछ मुद्दों में, कुछ तरीकों से, कुछ पैमानों पर बिहार का युवा देश के युवाओं से और बिहार का युवा मतदाता दूसरे राज्यों के युवा मतदाताओं से थोड़ा भिन्न दिखाई पड़ता है।
हम्म, शायद यही वजह है कि बेरोजगारी को बहुत बड़ा मुद्दा नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव बना रहे हैं। हम इस पर आगे बात करेंगे। आ, सर बिल्कुल आ, आ, मैंने कई युवा चेहरों की बात की जो नेताओं में युवाओं को आकर्षित करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन 7 सितंबर को नीतीश कुमार ने एक रैली की थी, वो एक तरीके से शुरुआत थी, वर्चुअल महारैली थी, और उसमें भी उन्होंने उन्होंने भी युवाओं को टारगेट किया था। खास तौर पर उन्होंने लालू राज का बहुत जिक्र किया था, बहुत बातें की थी कि पति पत्नी के राज में ऐसा क्रिमिनल खुले घूमते थे, पति पत्नी के राज में ये हाल था, सड़कों का ये हाल था। तो शायद वो यही टारगेट कर रहे थे कि जो 18 से 25 साल का वोटर है उसने लालू राज देखा तो नहीं है, लेकिन उसे लालू राज की बातें बताकर उसकी उसकी कमियां और उसकी बुराइयां बताकर शायद वो अपनी तरफ करना चाहते थे।
नीरज, आपने नीतीश कुमार और लालू प्रसाद यादव दो बड़े बिहार के दो बड़े नेताओं का जिक्र किया, अगर और जिनकी हम बात कर रहे हैं ये 18 से 25 साल के युवा मतदाता, ये ऐसे मतदाता हैं जिन्होंने सिर्फ नीतीश कुमार को ही एक तरह से मुख्यमंत्री के रूप में देखा है।
जी।
लालू ये राज के बारे में, जिसको जंगल राज भी कह कहा
हम्म।
जाता है, आरजेडी का शासनकाल, किसी भी नाम से आप उसको बुला लें, उसकी इन उसका उसका एक्सपीरियंस इन्होंने नहीं किया, उसके बारे में पढ़ा जरूर है, सुना जरूर है दूसरों से, तो एक छवि बनी हुई है और उस छवि का सीधा सीधा असर दिखाई पड़ता है दोनों लीडर की पॉपुलैरिटी, कॉम्पैरेटिव पॉपुलैरिटी युवा वर्ग के मतदाताओं के बीच में।
हम्म। जी।
अगर हम नीतीश कुमार की पॉपुलैरिटी युवा वर्ग, बिहार के युवा वर्ग के मतदाताओं के बीच में देखें, नीतीश कुमार लालू प्रसाद यादव से कहीं ज्यादा पॉपुलर दिखाई पड़ते हैं।
हम्म।
आ, कुछ सवालों में चुन सर्वेक्षणों के दौरान हमने कई बार सवाल पूछे कि आप किसे मुख्यमंत्री के रूप में देखना चाहेंगे, तो दोनों के आंकड़ों में दुगने से भी ज्यादा का फर्क है। नीतीश कुमार को अगर 50% लोग कहते हैं कि वो एक बड़े अच्छे नेता हैं, बड़े दमदार नेता हैं, उसे उन्हें वो मुख्यमंत्री के रूप में देखना चाहेंगे, तो लालू प्रसाद यादव के लिए ये आधे, इसका यह आंकड़ा आधा हो जाता है, तकरीबन
हम्म।
22-25% ही लोग युवा मतदाता कहते हैं कि उन्हें वो लालू यादव को पसंद करते हैं। तो ये जो यादाश्त है, ये जो कहते हैं मेमोरी, क्योंकि युवा वर्ग के मतदाताओं ने सिर्फ नीतीश कुमार को ही मुख्यमंत्री के रूप में देखा है, तो उनकी पहचान, नीतीश कुमार की पहचान, उनकी छवि युवा युवा वर्ग के मतदाताओं के बीच में बनी हुई है, वो काफी पॉपुलर दिखाई पड़ते हैं लालू यादव से अगर हम तुलना करें तो।
लेकिन सर अभी वही आपने साथ में जो आखिरी बात कही कि लालू यादव से अगर तुलना करें तो, लेकिन फिलहाल अगर हम बिहार की पॉलिटिक्स पर थोड़ा जूम आउट करके नजर डालते हैं तो उन्हें टक्कर देने वालों में जरूर आ, आ, हम नीतीश कुमार को टक्कर देने वालों में उपेंद्र कुशवाहा जैसे नेता हो सकते हैं आ, या फिर पप्पू यादव जैसे नेता हो सकते हैं, लेकिन जो उनके मुख्य प्रतिद्वंद्वी जो दिख रहे हैं वो विपक्ष में तेजस्वी यादव हैं और उन्हीं के खेमे से एक तरीके से खेमे में रहकर भी खेमे से अलग हुए चिराग पासवान है, जो कि कंपैरेटिवली बहुत यंग है। तो ऐसी सूरत में यंग वोटर के बीच में नीतीश कुमार की पॉपुलैरिटी बनिस्पत तेजस्वी और चिराग आ, क्या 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 असर दिखाएगी?
देखिए, जो स्ट्रेंथ रहा है नीतीश कुमार का, युवा मतदाताओं के बीच उनकी जो पॉपुलैरिटी रही है, वही उनके लिए परेशानी का कारण दिख रहा है इन चुनाव में।
हम्म हम्म
और जब मैं परेशानी का कारण कह रहा हूं तो इसका यह अर्थ नहीं है कि मुझे नहीं लगता कि वो चुनाव हारते हुए मुझे दिखाई पड़ते, लेकिन कुछ एंग्जाइटीज है जो कहते हैं ना कि लिलाट पर कुछ शिकन, और वो क्या, वो वजह क्या है?
हम्म हम्म हम्म
इन्हीं युवा मतदाताओं में जो नीतीश कुमार को अपने सर आंखों पर बिठाकर रख, जिन्होंने रखा, इन्हीं के बीच में नीतीश कुमार की पॉपुलैरिटी गिरती हुई दिखाई पड़ती है।
हम्म हम्म
युवा मतदाताओं के
ओ
बीच में ही नीतीश कुमार अब पहले की तुलना में काफी कम पॉपुलर दिखाई पड़ते हैं। और मुझे लगता है इस बात का आभास आ, शायद एलजेपी के जो नेता चिराग पासवान है उनको भी हुआ हो।
हम्म
और यही वजह है कि आप अगर पिछले दो तीन महीनों से देखेंगे, चिराग पासवान ने प्रचार इस बात के लिए पुरजोर प्रचार, प्रचार किया कि एनडीए चुनाव, मैं एनडीए में रहूं, चुनाव एनडीए के साथ लड़ूं, लेकिन एनडीए को नीतीश कुमार के नेतृत्व में चुनाव नहीं लड़ना चाहिए। शायद ये सेंस कि युवा मतदाता नीतीश कुमार को अब उस तरह से पसंद नहीं करता जिस तरह से पांच साल पहले या दस साल पहले करता था। तो जो स्ट्रेंथ रही नीतीश कुमार की, युवा वर्ग के मतदाताओं के बीच में उनकी छवि, पॉपुलैरिटी, वो धूमिल होती हुई दिखाई पड़ती है, उसमें कुछ गिरावट आया है।
हम्म।
और ये नीतीश कुमार के लिए और जेडीयू के लिए एक एक कंसर्न का मामला है, उनके लिए इस पर ध्यान देने की जरूरत है।
बिल्कुल, मैं अपने दर्शकों को एक बार फिर बताना चाहूंगा कि हम बिहार की पॉलिटिक्स में यंग वोटर की अहमियत पर बात कर रहे हैं। फिलहाल हम बिल्कुल चुनाव की दहलीज पर खड़ा हुआ है बिहार, तो ऐसी सूरत में ये काफी अहम विषय हो जाता है। हम सीएसडीएस के प्रोफेसर संजय कुमार से इस बारे में बात कर रहे हैं। और अगर हम देखते भी हैं फिलहाल चुनाव प्रचार जिस तरीके से चल रहा है, तो उसमें तेजस्वी यादव के चेहरे के साथ आप बिहार की सड़कों पर नई सोच, नया नया बिहार, युवा सरकार अब की बार, ये होर्डिंग देखेंगे। बहुत जबरदस्त तरीके से टारगेट कर रहे हैं तेजस्वी यादव युवाओं पर। उन्होंने एक एक पोर्टल बनाया है, रोजगार पोर्टल बनाया है, और उनका दावा है कि लाखों युवा उस पर रजिस्टर कर चुके हैं। दस लाख नौकरियों का वो दावा कर रहे हैं देने का। आ, मतलब एक बहुत ही अलग तरीके से पोर्टल बनाकर लोगों से रजिस्ट्रेशन करवाकर युवाओं से वो एक टारगेट कर रहे हैं युवा वोटर को। चिराग पासवान जाहिर तौर पर वो एक युवा नेता तो हैं ही, अपने ट्विटर हैंडल पर लिखते हैं युवा bihari, और वो भी युवाओं के ऊपर टारगेट कर रहे हैं। तो नीतीश कुमार जो कि अब अपनी सेवेंटीज के आसपास चल रहे हैं, वो युवाओं के बीच में इन युवा नेताओं के बनिस्पत क्या कमाल दिखाएंगे, ये एक बहुत ही देखने वाली बात होगी। लेकिन अगर हम सिर्फ युवाओं पर फोकस करें, युवा नेताओं पर फोकस करें, तो संजय जी, चिराग पासवान, तेजस्वी यादव, कन्हैया कुमार, पुष्पम प्रिया चौधरी और बीजेपी ने भी अब तेजस्वी सूर्या को उतार दिया है, जो बीजेपी युवा मोर्चा के अध्यक्ष हैं। तो इन ये जो युवा चेहरे हैं 30-35 साल की उम्र या उससे भी कम के, ये बिहार के युवा वोटर को किस तरह प्रभावित करेंगे?
देखिए, काफी चर्चा हो रही है, जिन नामों को आपने लिया इन नेताओं के बारे में काफी चर्चा हो रही है। कुछ ने तो लोकसभा का चुनाव लड़ा, कुछ पहले विधानसभा का चुनाव लड़ चुके हैं।
हम्म।
आ, कुल मिला के मुझे लगता है कि इन इन चुनाव में जो कहते हैं ना नेट प्रैक्टिस के तौर पे ये युवा, ये जो ये जितने युवा नेता हैं वो एक तरह से नेट प्रैक्टिस के तौर पे इन, इस चुनाव में उतरेंगे, लेकिन उनका सही मैच मुझे लगता है उनके लिए सही चुनाव अगला जो चुनाव है बिहार का 2025 का चुनाव, उस समय बिहार का चुनाव युवा नेताओं के इर्द गिर्द लड़ा जाएगा।
हम्म। हम्म।
इन चुनाव में नीतीश कुमार की भले ही पॉपुलैरिटी में कुछ गिरावट आई है, सिर्फ युवा मतदाताओं में नहीं दूसरे एज ग्रुप के मतदाताओं में भी ये दिखता है कि उनकी पॉपुलैरिटी अब वैसी नहीं है जैसी 2010-2012 के आसपास रही थी। लेकिन फिर भी पूरे चुनाव के, पूरा चुनाव बिहार का नीतीश कुमार के इर्द गिर्द घूम रहा है। उनकी छवि अभी भी, उनकी छवि में गिरावट जरूर आई है, लेकिन दूसरे नेताओं की तुलना में आज भी वो बहुत पॉपुलर दिखाई पड़ते हैं, दूसरे नेताओं की तुलना में काफी पॉपुलर हैं। तो ये नए चेहरे हैं जिनका जिक्र आपने किया, चाहे पुष्पम प्रिया चौधरी हो, चाहे आप कन्हैया कुमार का बात की बात कर लें, ये सब चुनाव में घूमते हुए नजर आएंगे, इनके चेहरे पॉपुलर होंगे।
जी।
लेकिन अभी शायद इनके चेहरे इतने पॉपुलर नहीं है कि क्रॉस स्टेट, शायद राज्य के एक कोने से दूसरे कोने तक उनके इनके चेहरों को पहचाना जाए।
हम्म।
अलग-अलग पॉकेट्स में इनकी पकड़ होगी, अलग-अलग इलाकों में लोग इन्हें पहचानेंगे, कुछ वोट ये समेट पाएंगे, लेकिन वो वोट इतना पर्याप्त नहीं होगा कि इस चुनाव में वो किसी को टक्कर दे सके या चुनाव या मुख्यमंत्री की कुर्सी या राज्य में सरकार बनाने के कहीं भी करीब पहुंच पाए। तो मुझे लगता है इनका भविष्य है बिहार की राजनीति में, लेकिन वो 2020 का चुनाव नहीं है, वो चुनाव है होगा 2025 का।
हम्म।
जब तक हम उम्मीद करते हैं शायद ये नीतीश कुमार के लिए आखिरी चुनाव हो, तब तक नीतीश कुमार 74 साल के हो गए होंगे।
जी।
आ, हम तो चाहते हैं कि हो सकता है वो आगे भी चुनाव लड़ते रहें, लेकिन चीजों को देखते हुए हमें लगता है कि 2025 का जो चुनाव है वो युवाओं के इर्द गिर्द घूमेगा।
जी बिल्कुल।
2020 का चुनाव तो अभी भी नीतीश कुमार के इर्द गिर्द ही घूम रहा है।
हम्म, आ, आ, एक बात ये भी बड़ी खास है कि जैसा संजय जी ने हमें बताया कि 18 से 25 साल के 25% वोटर बिहार में हैं, लेकिन अगर आप इस उम्र के विधायकों को देखने जाएंगे 25 साल की उम्र के आसपास के, तो वो विधानसभा में 4-5 भी नहीं मिलेंगे। सर जो मैं देख रहा था, इनफैक्ट 40 साल से कम उम्र के भी महज 37 विधायक हैं 243 की विधानसभा में। तो हमारे युवा वोटर के सामने न सिर्फ मुख्यमंत्री के चेहरे को लेकर बल्कि शायद अपनी सीट पर अपने विधायक को लेकर भी एक मजबूरी रहती है कि वोटर युवा है लेकिन उम्मीदवार बुजुर्ग है।
बिल्कुल, हमने अपने सर्वे सर्वेक्षणों में या अपने जो हमने उन्होंने शोध कार्य किया उसमें ऐसा दिखता है कि अगर युवा उम्मीदवार हो तो युवा मतदाताओं के बीच में कुछ उत्साह दिखाई पड़ता है, लेकिन इतना उत्साह नहीं होता जितना हम मान बैठते हैं, जितना हम सोचते हैं कि अगर पार्टी ने किसी युवा उम्मीदवार को खड़ा किया तो सारा का सारा युवा मतदाता उसकी ओर शिफ्ट हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है।
जी। हम्म।
और मुझे लगता है पार्टियां, पॉलिटिकल पार्टीज भी अपने तरी तौर तरीके से इन सब चीजों के बारे में जानकारी हासिल करते रहते हैं। अगर ऐसे होने की ऐसी स्थिति होती तो सारी पार्टियां युवा उम्मीदवारों को खड़ा कर देती। तो युवा उम्मीदवारों की अहमियत होती है, लोग चाहते हैं, युवा मतदाता चाहते हैं कि हम में से भी कोई नेता उभर के आए, लेकिन फिर भी आ, मतदाताओं के लिए तो 18 से 25 युवा की परिभाषा होगी, लेकिन हम सब जानते हैं कि 25 साल की उम्र में तो आप चुनाव लड़ने के काबिल होते हैं, तो चा तो 25 से 40 या 45 का आंकड़ा जो है, जो उम्र है, हम उसको युवा प्रतिनिधि के रूप में मान सकते हैं।
हम्म। ने लड़ने के काबिल थे जी। चालीस साल।
युवा मतदाता और युवा प्रतिनिधि का जो एज का है डिफरेंस वो जरूर बना रहेगा, क्योंकि दोनों के कट पॉइंट्स अलग अलग हैं, जो उनका दोनों का थ्रेशोल्ड अलग अलग है।
हम्म। हम्म। सर एक बस एक पुष्पम प्रिया चौधरी का, हालांकि आपने एक बात कह दी है कि शायद वो अगले चुनाव के लिए ये तमाम नेता नेट प्रैक्टिस कर रहे हैं, लेकिन वो थोड़ी अलग तरह की पॉलिटिक्स कर रही हैं। उन्होंने अपनी एक जब मतदा अपनी उम्मीदवारों की जो सूची निकाली तो उसमें जाति के नीचे लिखा हुआ था पेशा और धर्म के नीचे लिखा हुआ था बिहार, यानी जहां जाति का कॉलम एक बनाया उन्होंने, जो कि ना भी होता तो चलता, लेकिन उन्होंने बनाया और लिखा कि ये इंजीनियर हैं, ये डॉक्टर हैं, ये दुकानदार हैं, ये ये करते हैं, और जहां धर्म का एक कॉलम बनाया और वहां लिखा धर्म है bihari. तो इस तरह की ये जो न्यू एज पॉलिटिक्स है, ये क्या युवाओं को आकर्षित, इस डिजिटल एज के युवाओं को आकर्षित नहीं करती है क्या?
नीरज, वो लिखे या ना लिखे, आप अगर बिहार जाएंगे, हर उम्मीदवार के बारे में उसकी जाति क्या है, धर्म क्या है, उनके परिवार के बारे में मतदाताओं को जितनी जानकारी अपने उम्मीदवारों के बारे में बिहार में होती है और यूपी में भी देखने को मिलता है, शायद ही दूसरे राज्यों में ऐसा देखने को मिलता है।
जी। हाँ। जी। हाँ।
तो पहल अच्छी है, मैं कहता हूं पहल अच्छी है, इसका समर्थन होना चाहिए, लेकिन जिस तरह से किया जा रहा है शायद इसका कोई नतीजा सामने दिखाई नहीं पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
ऐसा तो नहीं है कि दूसरी पार्टी के उम्मीदवार जब उम्मीदवारी उम्मीदवार को टिकट देते हैं तो उम्मीदवार के नाम के नीचे उनकी जाति तो लिखी होती नहीं है।
हम्म। हाँ, ये पोस्चरिंग है एक।
लोग लोग जानते हैं फिर भी, तो आप उनकी जाति लिखें या ना लिखें, आप उनकी जाति में डॉक्टर लिख दें, इंजीनियर लिख दें, फिर भी जिस जाति का वो व्यक्ति होगा, उम्मीदवार होगा, लोग उसको वोट, उस जाति के लोग बड़ी संख्या में उसको इसी के लिए वोट देंगे क्योंकि वो उनकी जाति का है।
हाँ जी। हम्म।
पहल अच्छी है लेकिन सफर लंबा है।
हम्म।
इतने छोटे सफर में आ, सफर बहुत लंबा है, शायद 10 साल, 15 साल, 20 साल। पहल अच्छी है, शायद लंबे सफर के बाद आ, कुछ हासिल हो पाए, चुनाव इस तरह की राजनीति में बदलाव आए।
हम्म। जी।
लेकिन जैसा मैंने पहले भी कहा, 2020 का चुनाव में वो कुछ प्रभाव डाल दें, शायद यही एक सफलता की का एक परिचय का एक सूचक होगा कि उन्होंने कुछ प्रभाव डाला, लोग उनको पहचान पाए। लेकिन चुनाव, ये चुनाव उनके लिए उनका चुनाव नहीं है।
हमने बात की कि युवा वोटर इस बार बिहार विधानसभा चुनाव में क्या भूमिका निभाएगा, तो जैसा संजय जी ने हमें बताया कि जो युवा नेता है वो तो शायद इस चुनाव में नेट प्रैक्टिस कर रहे हैं, अगले चुनावों में अपना अपनी जमीन तलाशेंगे, लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि जो युवा वोटर है उसके हाथ में चाबी जरूर है और वो जिस तरफ चाहेगा वो एक बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा इस चुनाव में, इसमें कोई शक हमें नजर नहीं आता। संजय जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस जानकारी के लिए। हमेशा की तरह एक बार फिर आपने हमें अपनी जानकारी में नए नए पहलुओं से रूबरू करवाया। हम किसी नए विषय पर आपसे फिर बात करेंगे और bihar tak चैनल पर यह जानने की कोशिश करेंगे कि 2020 के विधानसभा चुनाव में बिहार किसका। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।